Hi everyone, welcome back again to BIOINZ classes. आज हम डिस्कस करेंगे CRP Test यानी क्रॉस रिएक्टिव प्रोटीन टेस्ट। इस टेस्ट के अंदर हम बहुत सारे पॉइंट्स डिस्कस करेंगे, जैसे पहला है इसमें what is CRP protein, when is CRP test done, what if elevated level of CRP level in blood, यानी अगर आपके ब्लड में CRP प्रोटीन का लेवल इंक्रीज ज़्यादा मात्रा में पाए गए हो तो क्या-क्या कंडीशन होने के चांसेस हो सकते हैं। नॉर्मल रेंज क्या है, how to prepare for a test, sample collection procedure and complete test procedure, यानी, अ, इस टेस्ट को हम कैसे कैसे लगाते हैं, कंप्लीट प्रोसीजर मैं आपको बताऊंगी। सारा जो, अ, स्लाइड्स होंगे वो मैं आपको, अ, मतलब इमेज के थ्रू दिखाऊंगी, बहुत सारे इमेजेस दिखाऊंगी और कंप्लीट प्रोसीजर जो मैंने खुद अपने, अपने आप मतलब मैंने, अ, ड्रॉ किया है वो भी मैं आपको अच्छे से डिस-, मतलब कंप्लीट डिटेल में बताऊंगी। सो आप इस वीडियो को पूरा देखिए। सो पहला पॉइंट है इसमें what is CRP protein. इसमें जो प्रोटीन है ये पेंटामरिक इन स्ट्रक्चर होता है। CRP प्रोटीन जो होता है, ये जो CRP Test जो होता है ये एक टाइप का ब्लड टेस्ट होता है जिसमें हम मेज़र करते हैं CRP प्रोटीन को। CRP प्रोटीन को हम कहाँ मेज़र करते हैं? हमारे ब्लड में, यानी हमारे जो ब्लड है, हमारे जो ब्लड सैंपल्स होते हैं उसमें कितना अमाउंट में ये प्रोटीन यानी CRP प्रोटीन प्रेजेंट है उसको हम डिटेक्ट करते हैं। ठीक है, ये एक टाइप का ब्लड टेस्ट है, मतलब ब्लड टेस्ट के थ्रू हम डिटेक्ट करते हैं कि हमारे ब्लड में कितना अमाउंट में प्रोटीन यानी क्रॉस रिएक्टिव प्रोटीन प्रेजेंट है। ये जो प्रोटीन होता है हमारे, हमारे लीवर में बनते हैं, ठीक है, लीवर में बनते हैं, लेकिन हमारे ब्लड स्ट्रीम में ये तभी पाया जाएगा जब हमारे बॉडी में कोई inflammation condition हो। यानी नॉर्मली क्या होता है, ये जो प्रोटीन होता है ये ह-, हमारे लीवर में बनते हैं, लेकिन हमारे लीवर से ब्लड स्ट्रीम में तभी पहुंचेगा जब हमारे बॉडी में कोई inflammation condition हो। ठीक है, सो इसमें सेकंड पॉइंट है when is CRP test done. CRP test हम कब लगाते हैं? पहला तो इसमें हम CRP Test हम तब लगाते हैं जब हमारे बॉडी में, मैंने आपको बताया है कि जब हमारे बॉडी में, अ, inflammation condition हो। लेकिन हमारे इसमें एक इंपॉर्टेंट ये है कि हमारे बॉडी में अगर कहीं भी inflammation है तो हमें इस टेस्ट के थ्रू हम उसका रीज़न नहीं जान सकते हैं कि inflammation क्यों हुआ है, और हम इसके थ्रू ये भी नहीं जान सकते हैं कि inflammation कहाँ हुआ है, यानी इसका लोकेशन क्या है। इस टेस्ट के थ्रू हम सिर्फ ये देख सकते हैं कि बॉडी में, हाँ हमारे बॉडी में कहीं पे तो inflammation हुआ है, लेकिन इस inflammation का पीछे कारण क्या है और ये inflammation कहाँ हुआ है।
CRP Test के थ्रू हम ये पता नहीं कर सकते हैं, सिर्फ हम यहाँ पे inflammation हुआ है कि नहीं हुआ है ये डिटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। सेकेंड पॉइंट है infection. अब क्या होता है, देखो इससे हमें inflammation पता चल जाता है, दूसरा हमें infection भी पता चलता है, ठीक है। जैसे अगर आपको लगता है कि आपको कुछ, आपके शरीर में कुछ एबनॉर्मलिटीज़ है, ठीक है, तब आप क्या करते हैं, डॉक्टर के पास जाते हो, आपको लगता है डॉक्टर आपको आ, कुछ प्रिस्क्राइब करते हैं कि आपको ये ये टेस्ट लगाना ज़रूरी है। तो infection के कुछ इन कुछ infection के कंडीशंस में भी आपको डॉक्टर CRP Test रिकमेंड करते हैं, ठीक है। जैसे कि अगर आपको चेस्ट में अगर infection होगा तो, या फिर आपकी जो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक है वहाँ पे भी अगर इन्फेक्शंस होते हैं तो CRP Test भी रिकमेंड किया जाता है। इन्फेक्शंस जैसे कि रनिंग नोज़ के टाइम पे, गले में दर्द यानी सोर थ्रोट के टाइम पे, या फिर अगर आपको ड्राई कफ हो तो इसमें भी डॉक्टर क्या करते हैं, आपको CRP Test को रिकमेंड करते हैं। सो नेक्स्ट है इसमें what if you have a elevated level of CRP level in blood. पहले ही स्लाइड में मैंने आपको बताया कि जो CRP प्रोटीन होता है ये हमारे लीवर में बनते हैं, लेकिन अगर लीवर से अगर हमें हमारे ब्लड में पहुंचे, इसका कंसंट्रेशन इंक्रीज हुआ, यानी हमारे बॉडी में कुछ तो एबनॉर्मलिटीज़, कुछ तो है मतलब जो नॉर्मल नहीं है, है कि नहीं। तो अगर CRP प्रोटीन यानी ये प्रोटीन अगर हमारे ब्लड में इसका मात्रा अगर बढ़ गए तो क्या-क्या कंडीशन होने की चांसेस है, मतलब उस पर्सन को क्या-क्या हो सकते हैं। पहला है इसमें Lipus. Lipus का मत Lipus क्या होता है, एक टाइप का ऑटो इम्यून डिजीज़ होता है, ठीक है। ऑटो इम्यून डिजीज़ क्या होता है, देखो हमारे जो इम्यून सिस्टम होता है इसका मेन काम होता है हमारे बॉडी को प्रोटेक्ट करना, है कि नहीं। लेकिन जब हमारा खुद का इम्यून सिस्टम जब हमारे पे ही अटैक करता है, हमारे खुद के टिश्यू में या हमारे ऑर्गन में ही जब उल्टा अटैक करते हैं हमारे खुद पे, हमें प्रोटेक्ट करने की जगह उल्टा हम पे ही अटैक करते हैं, उसे हम ऑटो इम्यून डिजीज़ कहते हैं। तो Lipus क्या है, एक टाइप का ऑटो इम्यून डिजीज़ है, जिसमें क्या होता है, हम जैसे आप ये पिक्चर में देख सकते हैं, यहाँ पे रेड कलर का एक बटरफ्लाई टाइप का एक विंग्स बन रहा है। जैसे आप बटरफ्लाई को आपने देखा ही होगा, बटरफ्लाई के जो विंग्स बनते हैं वो इस शेप का, उसके मतलब क्या होता है, चेहरे पे जहाँ पे चीक्स होते हैं वहाँ पे बटरफ्लाई विंग्स टाइप का एक रैशेस बनने लगता है, ठीक है। दूसरा क्या होता है, लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं, ये जो रैशेस होता है, इस जितने भी रैशेस होते हैं इसके भी मतलब बहुत different different type of rashes हो सकते हैं, लेकिन हर रैशेस का रीज़न Lipus नहीं है, अलग-अलग कारण से भी फेस में रैशेस हो सकते हैं, ठीक है। हर रैशेस का कारण ऑटो इम्यून डिजीज़ नहीं है। नेक्स्ट है इसमें heartattack, ठीक है। थर्ड है इसमें रूमेटाइड आर्थराइटिस। रूमेटाइड आर्थराइटिस में क्या होता है, जो हमारे जॉइंट्स होते हैं, जैसे कि चाहे वो पैर के हो चाहे वो हाथ के हो, आर्म्स के, तो उस जॉइंट्स में क्या होता है, बहुत ज़्यादा मतलब बहुत ज़्यादा पेन होने लगता है। जैसे आप ये जॉइंट्स देख रहे हैं यहाँ पे, जो ये जो रेड रेड कलर का जो देख रहे हैं, ये जैसे कि जो ये जो लेग्स का जॉइंट है, ठीक है, यहाँ पे रेड रेड दिखाने का मतलब यही है कि यहाँ पे पेन हो रहा है, ठीक है, रूमेटाइड आर्थराइटिस में।
उसके बाद आता है इसमें inflammatory bowel disease. Inflammatory bowel disease का मतलब होता है जो हमारे जो डाइजेस्टिव ट्रैक है, ठीक है, यहाँ पे आप इमेज में देख सकते हैं, ये हमारा डाइजेस्टिव ट्रैक है, जहाँ पे आप रेड रेड कलर का बीच में जो पिंक है, बीच बीच में रेड रेड कलर का आप देख सकते हैं, यहाँ पे क्या हुआ, inflammation हुआ, यानी हमारे जो इन्फ्लाम डाइजेस्टिव ट्रैक है उसमें जब inflammation होता है, इस कंडीशन inflammation तब भी हो सकते हैं जब हमारे ब्लड में क्या है, CRP प्रोटीन का मतलब हाईएस्ट, मतलब CRP प्रोटीन का अमाउंट इंक्रीज देखा गया, तभी भी इन्फ्लामेटरी बोवल डिजीज होने के चांसेस हो सकते हैं। उसके बाद आता है वैस्कुलाइटिस। वैस्कुलाइटिस यानी ये क्या है, हमारा ब्लड वेसल है, ठीक है, ये ब्लड वेसल है। ब्लड वेसल्स का जो एक्चुअल जो शेप होता है इसका, ठीक है, वो एक्चुअल शेप से चेंज हो जाता है, यानी इसमें क्या हो जाता है, ब्लड वेसल्स का जो वॉल होता है ये इंक्रीज होता है, ये स्वेलिंग हो जाता है, इसमें भी inflammation हो जाता है। जैसे कि देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे एक थोड़ा सा आगे को निकला हुआ सा है, यानी क्या है, यहाँ पे जो ब्लड वेसल का जो ये वॉल है, ठीक है, ये क्या है, यहाँ पे inflammation हुआ है, इसे वैस्कुलाइटिस कहते हैं। उसके बाद है निमोनिया। निमोनिया में क्या होता है, देखो ये हमारा लंग्स है, ठीक है, लंग्स का जो ये एक्चुअल जो ये नॉर्मल एयर सेक ऐसा होता है, लेकिन अगर इसमें जब पानी भर जाए, पानी या फ्लूइड बस कुछ भी भर जाए, तो इसे निमोनिया कहते हैं, इस कंडीशन को निमोनिया कहते हैं, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि अगर हमारे बॉडी में ब्लड में, अगर हमारे ब्लड में CRP लेवल इंक्रीज अमाउंट में पाया गया है तो इसमें Lipus होने के चांसेस हो सकते हैं, heartattack होने के चांसेस हो सकते हैं, रूमेटॉइड आर्थराइटिस होने के चांसेस हो सकते हैं, इन्फ्लामेटरी बोवल डिजीज होने के चांसेस हो सकते हैं, वैस्कुलाइटिस होने के चांसेस हो सकते हैं एंड निमोनिया होने के चांसेस हो सकते हैं। सो नेक्स्ट है इसमें how is CRP test done. CRP test हम कैसे लगाते हैं, इसके लिए हमें ब्लड का चाहिए होगा। ब्लड हम कहाँ से कलेक्ट करते हैं, वेनस, वेनस ब्लड कलेक्ट करते हैं। बड़ों में हम वेनस ब्लड कलेक्ट करते हैं, लेकिन अगर छोटे बच्चे की बात करें तो हम हील से कलेक्ट करते हैं, ठीक है। ये बच्चे का पैर है, यहीं से हम क्या करते हैं, इसी साइड में कहीं पे प्रिक करते हैं लैंसेट से और हम यहीं से ब्लड कलेक्शन करते हैं, ठीक है। ये बच्चों का और बड़ों का मैंने दोनों आपका दोनों को कंपेयर करके मैंने आपको बता दिया है। उसके बाद हम देखते हैं नॉर्मल रेंज, CRP प्रोटीन का नॉर्मल रेंज क्या है। अगर नॉर्मल पीपल की बात करें तो उसमें लेस देन वन एम जी, वन मिलीग्राम पर लीटर नॉर्मल होता है, इंटरमीडिएट वन टू टू एम जी पर लीटर होता है। अब क्रोनिक infection अगर देखा गया, मतलब अगर आपको ये infection बहुत टाइम से है तो आपके बॉडी में जो CRP प्रोटीन का जो लेवल है वो मोर देन टेन एम जी पर लीटर है। यानी आपके अगर आपने टेस्ट किया, टेस्ट करने के बाद अगर आपके ब्लड रिपोर्ट में अगर आपका जो CRP प्रोटीन लेवल जो आपके बॉडी में मोर देन टेन एम जी पर लीटर, यानी आपको जो ये मतलब जो कंडीशन है, जो infection है वो बहुत टाइम से, अभी रिसेंट infection है, ये बहुत क्रोनिक लाइन, एक तो क्रोनिक सीवियर भी होता है, प्लस साथ ही साथ ये जो infection है ये बहुत टाइम से आपके बॉडी में है।
उसके बाद आता है how to prepare for a test. जैसे कि आप कभी भी लैब में जाते हो ब्लड टेस्ट के लिए, ठीक है, जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर आप डायबिटीज़ की बात करें तो डायबिटीज़ में जब आप ब्लड टेस्ट करने जाते हो तो जैसे फास्टिंग पीपी लेते हैं, खाने, खाना खाने से पहले खाली पेट में सैंपल लिया जाता है। लेकिन इस टेस्ट को करने के लिए आपको कोई भी प्रिपरेशन ज़रूरत नहीं, मतलब यानी आप दिन में कभी भी वो सैंपल दे सकते हैं CRP Test के लिए। लेकिन हाँ, इस टेस्ट को करने से पहले आपको अपने जो डॉक्टर है, आपको जो जिसको आप रिकमेंड, जिसके आप मतलब जो आप जिससे आप चेकअप करा रहे हो, है कि नहीं, उसको आपको ये बताना ज़रूरी है कि आपने अगर पहले कोई मेडिसिन ली है तो कौन सी मेडिसिन ली है, आपको वो डॉक्टर को बताना ज़रूरी है, क्योंकि उसके आपकी जो बात फर्दर आपको जो मेडिसिन जो प्रिस्क्राइब करे उसमें मतलब कोई प्रॉब्लम ना हो, इसलिए आपको या फिर आपका ब्लड रिपोर्ट में कोई प्रॉब्लम ना हो, इसलिए आपको पहले बताना ज़रूरी होता है कि अगर आपने मेडिसिन पहले कोई मेडिसिन ली है तो कौन सी मेडिसिन ली है। और इसमें साइंस एंड सिम्टम्स की अगर बात करें तो इसमें कोई साइंस एंड सिम्टम्स ज़्यादातर देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि ये जो टेस्ट होता है ये नॉन स्पेसिफिक टेस्ट है। जो CRP Test है ये नॉन स्पेसिफिक टेस्ट है, ठीक है। So the last point is procedure of CRP test. अब हम ये बात करेंगे कि जो CRP Test है वो हम कैसे लगाते हैं। यहाँ मैं आपको डायग्रामेटिकली बताऊंगी। ये डायग्राम मैंने खुद बनाया है क्योंकि ताकि आपको आसानी से समझ में आए, क्योंकि लैंग्वेज में जो होता है बच्चों को समझने में थोड़ा दिक्कत भी होता है दिमाग में रखने में। तो मैं आपको डायग्रामेटिकली बताऊंगी ताकि आप उसको ऐसे ही आप चाहे कहीं लैब में अगर आपका जो प्रैक्टिकल्स में भी आप कर सकते हो, या फिर आपको मतलब इजी आसानी वे में आप अपने इसको दिमाग में रख सकते हो, ठीक है। So procedure of CRP test. देखो, अगर आपको कोई भी ब्लड टेस्ट लगाना होता है, किसी में आपको होल ब्लड लेते हैं, लेकिन ज़्यादातर क्या होता है कुछ कुछ ब्लड टेस्ट ऐसे होते हैं जिसमें हम सीरम लेते हैं, ठीक है। किसी भी ब्लड टेस्ट को करने के लिए हमें क्या चाहिए, ब्लड सैंपल चाहिए, है कि नहीं। तो ब्लड सैंपल हम कहाँ से कलेक्ट करते हैं, बड़ों से हम, मैंने आपको बताया बड़ों से हम वीनस ब्लड लेते हैं एंड बच्चों से हम कहाँ से लेते हैं, हील से लेते हैं, ठीक है। अब आपने ब्लड कलेक्शन किया, ब्लड कलेक्शन करने के बाद आपका क्या करते हो, सेंट्रीफ्यूज। सेंट्रीफ्यूज में क्या होता है, इस टेक्निक में आपका जो ब्लड में डिफरेंट कंपोनेंट्स क्या होते हैं, अलग अलग लेयर में सेडिमेंट होने लगता है, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पे ट्यूब देख रहे हैं, यहाँ पे नीचे वाला जो पार्ट है ये आरबीसीज है। आरबीसीज सबसे नीचे सेडिमेंट होता है, उसके ऊपर में होता है सीरम। और हमें इस टेस्ट में, CRP Test में हमें सीरम ही चाहिए। एएसओ में भी हमें सीरम चाहिए होता है एंड CRP Test में भी हमें सीरम चाहिए होता है, ठीक है। तो हमने डिफरेंट कंपोनेंट्स को ब्लड से सेपरेट कर लिया। अब क्या होता है, इसको आप ऐसे साइड में रख दीजिए, आप इसको हिल हिलना नहीं है, इसको साइड में ऐसे रख दीजिए अनडिस्टर्ब। उसके बाद आप क्या करते हैं, CRP किट लिया आपने। CRP किट के अंदर क्या होता है, यहाँ पे इस टाइप को, इस टाइप का आपको स्लाइड दिखने को मिलता है, उस किट के अंदर ही पाया जाता है, जो कांच के मतलब टाइप का होता है, जिसमें तीन टाइप, तीन सर्कल्स पाया जाता है, ठीक है। इस तीन सर्कल्स में क्या कीजिए आप, एक में टेस्ट, एक में पॉजिटिव कंट्रोल और एक में नेगेटिव कंट्रोल आप मार्क कर दीजिए, ताकि आपको आसानी से समझ में आए। आप अगर कॉलेज में अगर आप कहीं प्रैक्टिकल कर रहे हो तो उसमें भी, या फिर अगर आप एक लैब टेक्नीशियन हो तो उसमें भी, क्योंकि नहीं तो बाद में आपका रिपोर्टिंग गलत भी हो सकता है। इसलिए आप पहले ही आप क्या कीजिए, एक में टेस्ट, एक में पॉजिटिव कंट्रोल और एक में एक में नेगेटिव कंट्रोल आप मार्कर से मार्क कर दीजिए। उसके बाद क्या होता है, आप टेस्ट में वन ड्रॉप ऑफ सैंपल लेता है, ठीक है। सैंपल हमें यहाँ क्या चाहिए, सीरम। यहाँ पे देखो, यहाँ पे येलो कलर का मैंने लाइनिंग कर दीजिए, स्केच कर दीजिए, स्केच कर दिया है ताकि आपको अच्छे से याद हो जाए। आपने one drop of serum sample लिया, उसके बाद पॉजिटिव कंट्रोल में आपने one drop of positive control लिया, नेगेटिव कंट्रोल में आपने जो सर्कल है इसमें आपने one drop of negative control लिया, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, वन वन ड्रॉप तीनों में लेटेक्स रिएजेंट डाले, इसमें one drop of latex reagent, इसमें वन ड्रॉप ऑफ लेटेक्स, इसमें वन ड्रॉप ऑफ लेटेक्स डाल लिया, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, एप्लीकेटर लेंगे हम, एप्लीकेटर से इसको सर्कल सर्कल में इसको स-, अ, मतलब, अ, मिक्स करेंगे, ठीक है। मिक्स करने के बाद में डिफरेंट डिफरेंट एप्लीकेटर या एक, एक एप्लीकेटर से आप आगे पीछे यूज़ कीजिए, लेकिन आपको इसमें तीनों को सेम एप्लीकेटर से मिक्स नहीं करना है, ठीक है। इसमें आपने एक एप्लीकेटर से इसमें आपने उसको सर्कल सर्कल से आपने उसको मिक्स कर दिया सैंपल और लेटेक्स को। उसके बाद यहाँ पे आपने मिक्स किया, उसके बाद आपने यहाँ पे मिक्स किया, मिक्स किया दो से तीन मिनट तक आपने उसको मिक्स करने के बाद आप स्लाइड को ये कोना एज से आप इसको पकड़ेंगे, यहाँ एक साइड से और यहाँ एक साइड से पकड़ के आप उस स्लाइड को ही तरीके से हल्का सा घुमाइए। घुमाने के बाद हाँ याद रखिए कि जो ये जो रिएजेंट है ये सर्कल से बाहर ना निकले, नहीं तो क्योंकि मिक्स हो सकता है कि नहीं। तो आप इसको अच्छे से हल्का हल्का एक से दो मिनट तक घुमाइए। घुमाने के बाद आपको दिखने को मिलेगा, अगर आपका टेस्ट में अगर ऐसा एग्लूटिनेशन दिखने को मिला, एग्लूटिनेशन जैसे अगर आम भाषा में अगर आप कहें तो, अ, जैसे दूध है, दूध जैसा फट जाता है, फटने में क्या होता है गुच्छा गुच्छा सा अलग अलग सा सेपरेट होने लगता है कि नहीं। वैसे ही अगर आपका टेस्ट में अगर आपको ब्लड गुच्छा गुच्छा सा साइड साइड में दिखने को मिला और वही सेम ऐसा ही आपका पॉजिटिव में, यहाँ पे पी जो है पॉजिटिव है, पॉजिटिव में और टेस्ट में अगर दोनों में आपको एग्लूटिनेशन दिखने को मिला यानी टेस्ट आपका पॉजिटिव है। कंट्रोल हम इसीलिए ही लगाते हैं कंपैरिजन के लिए, है कि नहीं। तो अगर, अगर आपका टेस्ट में एग्लूटिनेशन है और आपका पॉजिटिव में एग्लूटिनेशन है तो आपका टेस्ट पॉजिटिव है, और अगर कहीं पे एग्लूटिनेशन नहीं है तो आपका टेस्ट नेगेटिव है, ठीक है। आप ऐसा, अ, कंपेयर कर सकते हैं एग्लूटिनेशन और नॉन, अ, नो एग्लूटिनेशन से, ठीक है। सो आज के लिए बस इतना ही। मैंने आपको आज का, अ, CRP Test मैंने आपको अच्छे से, अ, बता दिया है कि क्या होते हैं, इसका कंडीशन क्या हो सकते हैं, अच्छे से आपको मैंने प्रोसीजर भी बताया है आपको। और ये जो इमेज जो है, ठीक है, ये इमेज को आप अपने दिमाग में बिठा लीजिए ताकि आपको एग्ज़ाम में अच्छे से, क्योंकि लैंग्वेज बहुत बड़ा होता है, उसको समझने में आप, अ, किसी को समझ में आता है, किसी को, अ, माइंड में रखने में थोड़ा टाइम लग जाता है। तो अगर आप इमेज देखोगे तो इमेज को आप इजीली अपने माइंड में रख लोगे तो आप एग्ज़ाम में बहुत अच्छे से कर सकते हो, है कि नहीं। सो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको अच्छे से समझ में आया होगा आज का लेक्चर, सो तो please like share and subscribe करना ना भूलें BIOINZ CLASSES को। Thank you.